तो मार्केट में यानिकी सोशल मीडिया में एक और सबूत आए हैं मलिक फैमिली के खिलाफ कि किस तरीके से मलिक फैमिली पैसो का लालच देखे बहुत सारे लोगों का जुबान और इमान खरीदना चाहती है सो इसी के बारे में आग वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ प्रूव्स मैं आपको चैट के यहाँ पे दिखाऊंगी इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना सो हेलो हाई वेलकम बैक टू माइ चैनल अर्थ मॉम देरादून मैं हो जोती और वेलकम है आप सभी का मेरे चैनल पे चैनल में रियाक्शन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबको यह जरूर बताना चाहूंगी कि सोशल मीडिया इस वक्त ना एक मार्केट बन गया है जिस मार्केट में अगर कुछ सची और पुकता खबरे भी हैं तो उसी हिसाब से कुछ फेक न्यूस भी स्प्रेड हो रही है क्योंकि बिग बॉस के घर के अंदर जितना घमासान युद नहीं है उतना कॉंपिटिशन और उतना युद बिग बॉस के घर के बाहर चिड़ा हुआ है सबसे पहले मैं आप लोगों को ये क्लियर करना चाहूंगी कि अर्मान मलिक की फैमिली के लिए जो भी एलिगेशन लगाये जा रहे हैं पॉलिगैमी को मैं बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती थपड़कांड को मैं बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करती लेकिन एक चीज मैं जरूर clear करना चाहूंगी कि मैं अपने चानल के माध्यम से audience को गुम्राह नहीं करती एक transparency देने की मैं अपने end पे पूरी कोशिश करती हूँ no matter कि उस transparency में कुछ लोग मुझे पसंद भी करते हैं कुछ नापसंद भी करते हैं लेकिन मैं अंध्यों के कभी भी reviewer reaction नहीं देती जब तक कोई references में अपनी आखों से कोई सुबूत में अपनी आखों से cross check नहीं कर लेती तब तक मैं किसी के भी बारे में कोई भी चीज डंके के चोट पे नहीं बोलती हूँ तो यहाँ पे जो जो allegation अर्मान पे मैंने खुद अपनी आखों से witness करे हैं उन चीजों के लिए मैं definitely अर्मान के खिलाफ बोलती हूँ लेकिन जो चीजे मैंने अपनी आखों से नहीं देखी या जिन चीजों के कहीं पे भी कोई सुबूत कोई witness नहीं है उन चीजों के लिए मैं बोलने से पहले सोचती हूँ कि अगर in case ये चीजे जूटी प्रूव होगी तो मैं as a reaction channel जूटा प्रूव हो जाओंगी जो मैं नहीं चाहती इस समय अर्मान मली की family के लिए बहुत सारे allegation social media पे लग रही हैं जिन में से कुछ allegation बिल्कुल सही है लेकिन कुछ allegation पे परदा फाश करूँगी मैं आज आप सब के सामने इस वीडियो के माध्यम से तो दोस्तो एक बहुत ही reputed channel ने इस बात का दावा किया है हालाकि उस reputed channel का अगर आप इतिहास खोल के देखेंगे ना तो उस channel पे आज सक कभी भी कोई news पुखता आई ही नहीं है जो चीज हुई ही नहीं है वो सीज के बारे में वो channel news देता है चीजे बताता है और बताता अतने confidence के साथ है कि लोगों को लगता है कि ये तो होने वाला है लेकिन खोदा पहाड और निकला चुहां वाली सित्य हो जाती है ये सभी के लिए है बिग बॉस के एपिसोड के बारे में भी वो पहले ही बताना शुरू कर देता है लेकिन जो वो बताता है वो कभी भी एपिसोड में होता ही नहीं है तो ये जो शुरुआत है ना ये कही ना कही उसी चानल से हुई थी जहां पर उन्होंने ये बोला था कि हमारे उपर ऐसा ऐलिगेशन लगते हैं कि हम पैसो के लिए जो है वो न्यूस सेल करते हैं लेकिन आज हम अपनी सच्चाई प्रूफ करने वाले हैं कि हम कभी भी पैसो के लिए कोई भी काम नहीं करते अरे उस चैनल में एक तो सही और सॉलिड न्यूस दिखा दो जिसके भी बारे में बता रहे हो चाहे चंद्रिका हो चाहे शिवानी हो कुछ भी सच नहीं है उस चैनल में टॉक टू बॉटम और उस चैनल ने एक नई न्यूस सर्कुलेट करी जहां पर उन्होंने बताया कि किस तरीके से उनको एक लाख रुपए का ओफर दिया गया न्यूस चलाने के लिए मलिक फैमिली के द्वारा ठीक है इस समय मलिक फैमिली ने बहुत ग्लिच करे हैं बहुत गर्बर गोटाले कर रही हैं बहुत गलत चीजे करी हैं जिसके लिए डैफिनिट लिए आपफिनेटली आप लोगो को उन्हें support नहीं करना चाहिए लेकिन जूट भी तो support नहीं करना चाहिए retail जूट तो जूट होता है सच तो सच होता है और जूट की आखे ना हो भले ही क्योंकि हर चीज को देखने के लिए सुबू चाहिए होता है लेकिन जूट जादा लंबे समय तक नहीं टिकता और मैं अपनी ओडियोंस को बिल्कुल भी गुम्राह होने नहीं दूंगी कि कल को आ ये पॉजिटिव न्यूज बुलवाने के लिए तो आप लोग खुद सोचिए कि अगर ऐसा हुआ था तो उस मेल में कहीं पे भी पायल या मलिक फैमिली की कोई भी ओफीशल आईडी क्यों नहीं थी और एक इंसान जो खुद अपने व्लॉग में प्रमोट करना छोड़ च फ़ई तो वह आप पॉजिटिव प्रमोशन करा के करेंगे क्या क्योंकि ऊठीन्स प्शूटिव की एक लाइन नहीं सुनना चाहती है तो प्वलॉजिटिव प्रमोशन करा के वह ओडिजियंस का दिमाग बदल नहीं सकते है क्योंकि audience ने अपना जो mindset कर लिया वो कर लिया थपड कांड गलत था तो गलत था अब उसको दुनिया की कोई भी ताकत जो है वो बदल नहीं सकती क्योंकि थपड तो उन्होंने मार दिया तो वहां पे एक लाक रुपे का offer दिखाया और उसके साथ साथ कुछ ऐसे chats दिखाए जहां पे एक-एक tweet करने के अगर अर्मान के लिए आप एक-एक tweet करेंगे तो वहां पे आपको 1000-1000 रुपे पर tweet मिलेगा प्लस ये भी बोला गया कि पायल मैडम जो है वो twitter space में भी आपके आएंगी तो अगर ऐसी कोई marketing strategy करनी होती न तो ये marketing strategy बिग बॉस के घर के अंदर जाने से पहले ही हर contestant अपनी करके जाता है अपने अपने लिए एक PR agency वो लोग hire already बहार के लिए करके जाते हैं आप लोग I'm sure बहुत time से बिग बॉस को follow करते होंगे और आपने देखा होगा कि हर किसी के PR चीज़े चलती है ट्विटर पे और ये चीज़े वो पहले ही sign और करके जाते हैं कि ये हमारा PR पूरा handle करेग उन्हें बाद में किसी को खरीदने की जरुरत नहीं पड़ती है और जो chat आई है वो मैं आपके लगा भी दूंगी यहाँ पे आप इस chat को देख सकते हो कि इसमें ना तो Pile ये chat कर रही है in fact Pile के behalf में जिस तरीके से बात करी जा रही है वो begging करी जा रही है जिस तरीके से कर रही है तो इस चैट को देख के हम यह नहीं बोल सकते और शॉरटी से नहीं कह सकते कि मलेगी इतनी भी अन प्रोफेश्णल नहीं है जिनके अंडर में चारीस लोगों की टीम है वो इतना उन-प्रोफेश्णल काम नहीं करेंगे कि उन्हें चीज बूरी आपनी एज़न 57 से सब कुछ final करके बाहर से जाते तो यह जो news है ना कुछ news मसाले के लिए ना create कराई जाती है कुछ तो इनसान की गलतियां होती है और कुछ create कराई जाती है तो यह पैसो का लेंदेन वाले जो news media channel ने चला दिये और सुबूत के नाम पर यह fake screenshot चला दिये है यह बिल्कुल भी सही नहीं है पैसे से आप किसी का इमान नहीं खरीच सकते और यह सारे contract और bond पहले ही sign हो जाते हैं कि यह फलाना फलाना हमारे लिए support करेगा आपने ऐसे बहुत सारे media channels देखे होंगे जो किसी एक particular इंसान को लेके अपने reviews देते रहते हैं देते रहते हैं वो चाहिए अंदर कितना भी गलत कर रहा होता है उनका काम होता है बस बाहर उनको support करना उनके लिए positive बोलना और उनका पूरा channel पे सारा content उनके नाम का होता है तो उन्होंने बाहर से decide कर रहा होता है कि यह इस बंदे को support करने वाले हैं यह इसको support करने वाले हैं इस तरीके से media channels जो हैं वो पहले से divide हो जाते हैं वो बाद में नहीं होते हैं पायल की family तो खुद desperately चाहती कि अर्मान जो है वो घर से बाहर आ जाएं तो मैंने सुचा फटा-फट से आप लोगों को बता दू कि ऐसी किसी भी news में आप लोग आख बंद करके विश्वास ना करें किसी के लिए भी हो इस समय घर के contestant सारे के सारे target पर है क्योंकि सब एक दूसरे का competition है और competition को हर कोई खतम करना चाहता है चाहे वो घर का कोई की भी contestant हो तो अभी तो यह शुरुआत है जैसे जैसे दिन बढ़ेंगे ऐसे ऐसे और भी बहुत सारी fake news आपको देखने और सुनने को मिलेगी लेकिन एज ओडियंस किसी भी news पे विश्वास करने से पहले आप definitely उसको recheck कीजिए references चेक कीजिए उसके बाद उन चीजों पर विश्वास कीजिए यहाँ पर किसी को support करने का बिल्कुल भी मेरा motive नहीं है मैं Big Boss को follow जरूर कर रही हूं लेकिन support मैं किसी को भी नहीं कर रही हूं मैंने एक बार भी अपने reaction वीडियो में किसी के लिए भी voting अपील नहीं करी है क्योंकि मेरा कोई media channel नहीं है मेरा reaction और review channel है जैसा जैसा social media पे news आती है उसके हिसाब से मैं पूरी कोशिश करती हूं कि मैं सची और transparent news आप सबके सामने लेके आऊं क्योंकि audience गुम्राह हो गलत family का शिकार हो मैं यह बिल्कुल भी नहीं चाहती हूं तो आप लोग इस चीच को कैसे भी ले सकते हैं बट मेरा मकसद सिर्फ इतना था कि जो चैट्स आई है वो फेक चैट्स हैं I hope कि आप लोगों को यह reaction video पसंद आया होगा comment section में अपना favorite big boss contestant का नाम जरूर लिखना जिसको आप चाहते हैं कि big boss की trophy लेके आए comment section में आप उसके लिए voting appeal कर सकते हैं मेरे comment section के दर्वाज़ हमेशा हर किसी के लिए बिल्कुल खुले हैं आप अपने पसंदिदा के लिए voting appeal और support की demand comment section में बिल्कुल बे धड़क और बे जिजख होके कर सकते हैं thanks for watching earth mom देहरादू